आप लोगों को याद हो तो मैंने Windows 365 का एक वीडियो इस चैनल पर बनाया था, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि Microsoft की इस रिलीज़ के बारे में मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बट यहाँ पर मैं आप लोगों को Windows 365 के बारे में बताऊँगा कुछ चीज़ें जो कि मेरे ओपिनियन के हिसाब से मुझे लगती हैं, और उसी के साथ साथ हम लोग देखेंगे कि क्या ये Windows 365 एक्चुअल में एक रिवॉल्यूशनरी चीज़ है कि नहीं है, क्या लोगों को इस चीज़ के लिए पे भी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में मैं आप लोगों से इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूँ कि Windows 365 जब आया था तो मैंने इसको डिजिटल ओशन की तरह समझा था, जहाँ पर आप पर आवर के हिसाब से एक विंडोज़ पीसी को रेंट पर ले पाएंगे, ऐसा मैंने समझा था। बट एक्चुअल में जब Windows 365 रिलीज़ हुई लास्ट मंथ, अराउंड एक मंथ हो गया शायद रिलीज़ हुए हुए, शायद 28 दिन हुए होंगे, बट जब ये आई थी तब यहाँ पर मुझे ये लगा था कि यार हम एक एक घंटे के लिए एक पावरफुल पीसी को रेंट कर सकते हैं, उस पर गेम खेल सकते हैं, और भी मैं बहुत सारे ऐसे काम करता हूँ जो कि नहीं हो पाते हैं। कभी-कभी मुझे वीडियो एडिटिंग में प्रॉब्लम होती है अपने कंप्यूटर में, अगर मैं ट्रैवल करता हूँ तो मेरे पास जो लैपटॉप है वो एडिट नहीं कर पाता है बड़े-बड़े वीडियोज़। जैसे कि अभी परसों की मैं बात आपको बताता हूँ, मैं अराउंड 11 घंटे का एक वीडियो एडिट कर रहा था प्रोग्रामिंग विद हैरी चैनल के लिए, जो सी का एक पूरा 11 घंटे का वीडियो है, तो वहाँ पर मैं डालने के लिए उसको एडिट कर रहा था और 3 बार वो फेल हुआ। और उसका जो फेल होना है वो हार्डवेयर से रिलेटेड है, कहीं ना कहीं मेरा जीपीयू नहीं झेल पाया इतनी बड़ी वीडियो, या रैम कम पड़ गई, I don't know, बस वो मुझे फेल्ड का मैसेज देता गया और मैं इवेंचुअली उसको समहाउ मैंने टेन एट्टी पी में रेंडर किया। तो कुल मिलाकर बात यहाँ पर यह है कि अगर आप लोगों को पावरफुल काम करने हैं एक आम यूज़र को, तो Windows 365 आप लोगों के लिए नहीं है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले तो अगर मैं यहाँ पर Windows 365 के वेबसाइट पर जाऊँ तो ऐसा लगता है कि यार एक क्लाउड पीसी है जिसको आप स्ट्रीम कर सकते हो, एक घंटे के लिए ले सकते हो, आधे घंटे के लिए ले सकते हो। लेकिन अगर मैं Windows 365 के प्लान्स की बात करूँ तो दो प्लान्स हैं यहाँ पर, 365 बिजनेस और एंटरप्राइज। चलो यार बिजनेस पर मैं क्लिक करता हूँ क्योंकि एंटरप्राइज तो मैं नहीं ले पाऊँगा, मे बी थोड़े महंगे होंगे या फिर बल्क में मुझे लेने पड़े, तो मैं बिजनेस ही सेंस बना रहा था तो मैंने इस पर क्लिक किया, कंपेयर प्लान्स एंड प्राइसिंग किया, तो मेरे हिसाब से दो हज़ार चार सौ दस रुपये आपको देने पड़ेंगे सिर्फ चार जी बी रैम के लिए। ज़रा सोचो, चार जी बी रैम के लिए दो हज़ार चार सौ दस रुपये, यानी कि अगर एक साल के लिए आप लोग इसको रेंट कर रहे हैं तो अराउंड आप, आप मैथ्स कर लो। मैं एग्जैक्ट मैथ्स इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं चीज़ों को एग्जैक्ट रखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व भी करके आपको दिखा देता हूँ। और अराउंड तीस हज़ार रुपये लग रहे हैं, तीस हज़ार रुपये एक साल के लिए। और अगर आपने इसको पाँच साल के लिए रेंट किया, ऑब्वियसली जब मैं कोई चीज़ ले रहा हूँ तो मैं उसको लॉन्ग टर्म के लिए लूँगा ना, पाँच साल के लिए अगर आपने इसको लिया तो डेढ़ लाख रुपये अराउंड आपको देने पड़ रहे हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको नहीं लेना चाहिए, मे बी आप एक बिज़नेस चलाते हैं और आप जो है इसका एंटरप्राइज लाइसेंस लेना चाहेंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप शायद कंसीडर करें इसको ख़रीदने से पहले। फॉर एग्जांपल कि अगर इसके अंदर आप जब चले जाते हैं, जो कि एक्चुअल बात है मैं आपको बता रहा हूँ, आपको दस जी बी पी एस की इंटरनेट स्पीड मिलती है, which is नॉर्मल, क्योंकि ये जो डेटा सेंटर जहाँ पर ये कंप्यूटर एक्चुअल में रखा होगा, जो क्लाउड डेटा सेंटर पर ये कंप्यूटर का हार्डवेयर वगैरह रखा होगा, वहाँ पर डेफिनेटली इंटरनेट की स्पीड तो अच्छी आती ही होगी, ठीक है। तो इसीलिए ये जो स्पीड है इंटरनेट की वो बहुत बढ़िया दे रहे हैं। बट मैं कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डिसअपॉइंट हुआ क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था पर आवर के प्लान्स, पर डे की भी नहीं, पर आवर के प्लान्स। और मैंने सोचा था कि यार अगर हम कोई पावरफुल पीसी में पावरफुल जी पी यूज़ लगाकर एक घंटे के लिए गेम भी खेल लें और उसके अगर मुझे पाँच दस या फिर मे बी बीस तीस डॉलर भी देने पड़ गए तो it's going to be worth it, ठीक है। I think five ten dollars तो डिजिटल ओशन पर एक ड्रॉपलेट मिल जाती है महीने की, या वल्टर लिनोड ये सारी सर्विसेज जो हैं दे देती हैं एक ड्रॉपलेट। अब digital ocean, Vultr, Linode, A W S, इन सब चीज़ों की अगर मैं बात करूँ तो Microsoft की सर्विसेज ये नहीं है। तो मैंने सोचा कि यार अगर Windows 365 यानी कि Windows on the cloud Microsoft ही हमें दे रहा है तो इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती। और अगर उसमें इन्होंने जी पी यू और पावरफुल कंप्यूट अफोर्डेबल प्राइस भी दे दिए तो उससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। और मैंने तो यही सोचा था कि यार मैं एक पीसी रेंट करके रखूँगा और उस पर अपनी एडिटिंग वगैरह कर लिया करूँगा, जैसे दस बारह घंटे का वीडियो रेंडर करना है कर लिया और उसके बाद उस मशीन को डिलीट कर दिया। बट ऐसा नहीं है, यहाँ पर मुझे ये जो प्लान्स एंड प्राइसिंग है वो थोड़े से महंगे लगे। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपको नहीं खरीदना है, आप अपने आप को इवैल्यूएट करें, मैं अपना ओपिनियन यहाँ पर दे रहा हूँ आपको। मुझे ये सारे के सारे प्राइसिंग महंगे लगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ Microsoft के सारी प्रोडक्ट्स बेकार हैं। Microsoft का इनफैक्ट मैंने तो ऑफिस 365 का सब्सक्रिप्शन भी ले रखा है जिसपे कि मैं ये सारी की सारी ऐप्स चलाता हूँ, पावर पॉइंट हो गया और एक्सेल हो गया, वर्ड, और मैं बहुत खुश हूँ। वहाँ पर नए फीचर्स मुझे देखने को मिल जाते हैं इमीडिएटली और मैं उनको यूज़ में भी लेता हूँ, तो आ, मुझे वो चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। बट यहाँ पर Windows 365 ने काइंड ऑफ मुझे डिसअपॉइंट कर दिया। अब हाँ, मुझे मालूम है कि यार मुझे लैपटॉप कैरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन यार देखो Windows 365 भी एक्सेस करने के लिए मुझे एक बेसिक लैपटॉप लेना ही पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं मुझे बीस तीस हज़ार का खर्चा तो करना ही पड़ेगा अगर मैं Windows 365 as an individual लेने की सोच रहा हूँ कि यार मैं एज एन इंडिविजुअल अपने लिए वैल्यू प्रोड्यूस कर सकूँ। मैं बिजनेसेस की बात नहीं कर रहा हूँ यार, अगर आप करोड़ों लाखों का बिजनेस रन करते हो तो ये पैसे कुछ भी नहीं है आप लोगों के लिए। आप सत्तर अस्सी पीसीज लेके अपने एम्प्लॉयज़ को दे दो, और अगर आप लोग प्राइवेसी को ज़्यादा वैल्यू करते हो और आपको ये लगता है कि जो प्राइवेसी है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप उसके लिए थोड़े बहुत पैसे भी खर्च कर दो तो कोई दिक्कत नहीं है। और एक बिज़नेस के लिए थोड़े बहुत पैसे पंद्रह बीस तीस लाख रुपए होते हैं, बहुत बड़ा अमाउंट उनके लिए नहीं होता। एक बिज़नेस जिसका चार आठ सौ रुपये का टर्न ओवर, चार आठ सौ करोड़ रुपये का टर्न ओवर है, मुझे नहीं लगता कि उन लोगों के लिए ये पैसे कुछ होंगे। तो कुल मिलाकर अगर मैं इंडिविजुअल्स की बात करूँ तो मुझे नहीं लगा कि this is for individuals. In fact इन्होंने खुद ही बोल दिया कि यार आप बिजनेस के लिए लेना चाहते हैं, एंटरप्राइज के लिए लेना चाहते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पर इनको एक इंडिविजुअल भी ऐड करना चाहिए था और उसी के साथ साथ जो प्लान्स एंड प्राइसिंग थे थोड़े ऐसे करने चाहिए जो कि इंडिविजुअल्स अफोर्ड कर सकें। अब यहाँ पर मुझे पता है कि पीसी के अंदर घुसने के बाद, यानी कि Windows 365 पीसी के अंदर घुसने के बाद मुझे फास्ट इंटरनेट कनेक्शन मिल जाएगा, बट मुझे फास्ट इंटरनेट कनेक्शन चाहिए भी होगा इसको एक्सेस करने के लिए। मैं अगर अपना लैपटॉप कैरी कर रहा हूँ, मैं अगर फ्लाई कर रहा हूँ, यानी कि मैं एयरप्लेन में बैठा हुआ हूँ और मैं वहाँ पर अपना लैपटॉप ऑन करूँ तो मैं उसमें काम कर सकता हूँ। Windows 365 पीसी में मैं काम नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। बट अगेन ये तो बहुत ही छोटी सी बात हो गई। बट यहाँ पर कुल मिलाकर मैं आपको बताऊँ कि अगर इंटरनेट स्पीड से आप लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं तो आपको अपना इंटरनेट भी चाहिए होगा इस पीसी को एक्सेस करने के लिए। और लेट्स बी ऑनेस्ट, और भी बहुत सारी सर्विसेज हैं जो कि सिमिलर चीज़ें प्रोवाइड करती हैं। मैंने बस ये सोचा था कि पर आवर प्लान्स और मे बी कुछ ऐसी चीज़ हमें देखने को मिलेगी जो कि मुझे सारी की सारी विंडोज़ ऐप्स अंदर ही अंदर बहुत ही कम पैसों में देखने को मिल जाएँ, वो मुझे नहीं देखने को मिली यहाँ पर। और यहाँ पर डेफिनेटली Windows 365 Microsoft दे रहा है तो डेफिनेटली वो भी पैसे कमाने ही आए हैं, बट मुझे नहीं लगा कि इंडिविजुअल्स को ये ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है। एक बहुत बड़ी लिमिटेशन इस चीज़ की मुझे ये भी लगी कि इसके अंदर कोई जीपीयू नहीं है, वीडियो कार्ड इसमें बिल्कुल भी नहीं है। और जिस हिसाब से इसकी प्राइसिंग है, मैंने इसको नहीं खरीदा है एज ऑफ नाउ। इन्होंने बोला था कि ये लोग ट्रायल देंगे, लेकिन मैं आपको मैसेज दिखाता हूँ कि इन्होंने एक मैसेज यहाँ पर शो कर रखा है कि यार डिमांड बहुत बढ़ गई हमारी और हम जो है ट्रायल अब नहीं दे पा रहे हैं। और ये मैसेज मुझे राइट फ्रॉम डे वन देखने को मिला, जिसका मतलब ये है कि यार आ, ये ये रेडी नहीं थे, मैं तो ये कहूँगा ये रेडी नहीं थे Windows 365 का ट्रायल देने के लिए। मे बी इन्होंने कुछ लोगों को दिया होगा, कुछ लोगों को मिला भी है जैसे कि मुझे पता चला है, बट यहाँ पर Windows 365 के सफिशिएंट ट्रायल्स, एटलीस्ट एक दिन का ट्रायल इनको ज़रूर देना चाहिए था। अब इन्होंने यहाँ पर Windows 365 का एक डेमो, एक इंटरैक्टिव डेमो का लिंक मुझे, मैं आप लोगों को देता हूँ, इंटरैक्टिव डेमो Windows 365, ठीक है, ये देखो, तो इंटरैक्टिव डेमो Windows 365 का ये लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा, या फिर आप भी ऐसे निकाल लेना जैसे मैंने निकाला है। और यहाँ पर ये एक डेमो दे रहे हैं, इसको म्यूट कैसे करूँ, टैब को ही म्यूट कर देता हूँ।
Welcome to the Windows 365 Interactive Demo. Windows 365.
तो यहाँ पर इन्होंने एक बहुत ही बेसिक सा डेमो दिया है जिसमें इन्होंने ये बताया है कि यार कैसे यूज़ करेंगे। तो पूरा का पूरा बिजनेस सेंट्रिक है ये, पूरा का पूरा बिजनेसेस के लिए प्रोडक्ट है, बट मुझे यहाँ पर इसी प्रोडक्ट को इंडिविजुअल्स के लिए भी मैं देखना पसंद करूँगा। ये तो सिर्फ शुरुआत है, मे बी Windows 365 इवॉल्व करेगा और मे बी इंडिविजुअल्स के लिए प्लान निकालेगा, मे बी प्राइसिंग को थोड़ा कम करेगा, और हो सकता है यहाँ पर कि हमको डिजिटल ओशन जैसे या फिर वल्टर जैसे, लिनोड जैसे कुछ ऐसे प्लान्स देखने को मिले कि यार पर आवर बेसिस पर आप लोग एक्चुअल में गेमिंग पीसी अब आपको एक सपने की तरह नहीं देखनी होगी, आप थोड़े बहुत पैसे इकट्ठा करके पीसी रेंट कर सकते हो, उसमें आप लोग गेम डाल सकते हो अपने पसंद का state of the art hardware पर, और आप लोग कभी भी कोई सा भी गेम खेल सकते हो या कोई ऐसा काम परफॉर्म कर सकते हो जिसके लिए शायद आपको बहुत ज़्यादा कंप्यूट की ज़रूरत पड़ती। आप लोगों का क्या ओपिनियन है Windows 365 के बारे में मुझे ज़रूर बताना, और क्या मुझे इसको ख़रीद कर एक ट्राई लेना चाहिए ये भी आप मुझे ज़रूर बताना। अगर रिक्वेस्ट आई तो डेफिनेटली मैं इस प्लान को ख़रीदूँगा, ये वाला प्लान मैं बेसिक या फिर स्टैंडर्ड वाला प्लान ख़रीद कर और इसको थोड़ा बहुत चला कर देखें कैसी चलती है पीसी। बट मुझे नहीं लगता कि उसका कोई बहुत बड़ा पॉइंट है, क्योंकि यार ऐसे ही चलेगी पीसी जैसे कि ये चलती है, जैसे एनीडेस्क वगैरह में आप कंट्रोल लेते हो तो उसी तरह से पीसी चलेगी है, ठीक है। बट अगर आप लोगों को चाहिए उस तरह का वीडियो तो मुझे बता देना, अगर बहुत सारे कमेंट्स आए डेफिनेटली मैं बनाऊंगा। आप लोगों का क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं Windows 365 के बारे में। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.